इस वीडियो में पावर सा के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। जिन पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे वो है introduction of power saw, feature of power saw, parts of power saw, power hacksaw blade, blade clearance, clamping arrangement, fixing blade और पावर सा की प्रिकॉशन कैसे ली जाती है, इसके बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी हासिल करेंगे। दोस्तों, इसके पहले हमने Fitter Trade के बहुत सारे वीडियो शेयर किए हैं, जिनके पूरी लिस्ट प्लेलिस्ट में दी गई है, वो इस वीडियो के अंत में आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। उसे पूरा देखें और अंत तक देखें और अच्छी तरह से Fitter Trade के थिअरी को समझ लीजिएगा। अगर आप नए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं introduction of power saw. Workshop में कार्य को अतिशीघ्र करने के लिए, मतलब कटिंग करने के लिए पावर सा का प्रयोग किया जाता है। यह Hacksaw की तरह ही कार्य करती है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक पावर से चलती है, इसलिए इसमें आसानी से कोई भी जो क्रॉस सेक्शन होते हैं, जैसे कि Z section, I section, C section, solid bar, hollow bar, इस तरह के जो सेक्शन होते हैं बड़े आकार के, उन्हें अच्छी तरह से और जल्दी काटने के लिए पावर सा का प्रयोग किया जाता है। ये छोटे वर्कशॉप में अक्सर पाई जाती है और इससे जल्दी काम खत्म किया जा सकता है। Features of power saw. Power saw hand hacksaw की तरह कार्य करती है। जैसे हैंड Hacksaw फॉरवर्ड स्ट्रोक में कटिंग करती है और बैकवर्ड स्ट्रोक में उसमें प्रेशर रिलीज करना पड़ता है, वैसा ही पावर सा में एक स्ट्रोक में ये कटिंग करती है और दूसरे स्ट्रोक को प्रेशर रिलीज करती है। क्रैक मैकेनिज्म रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में बदला जाता है। हाइड्रोलिक प्रेशर से इसमें आवश्यक दबाव मिल जाता है और समायोजित भार के द्वारा यह अच्छी तरह से कटिंग करती है। नॉन कटिंग मोशन में के दौरान ब्लेड का प्रेशर ऊपर उठा लेते हैं। इस तरह से ये कार्य करती है। अब हम जानते हैं इसके पार्ट्स के बारे में। पावर सा के कौन से कौन से पार्ट्स है इसके बारे में जानकारी लेते हैं। सबसे पहले जो है वो मोटर जो इलेक्ट्रिक से चलाई जाती है, उसके बाद फ्रेम जहाँ ब्लेड फिट की जाती है, सा ब्लेड, वर्क पीस जहाँ वर्क पीस फिट किया जाता है वो है वाइस हैंडल, और इसमें एक स्टॉप बार रहता है। इस तरह से इसके पूरे पार्ट है। अब हम जानते हैं इसके ब्लेड के बारे में। पावर सा के ब्लेड का चुनाव मशीन तथा वर्क के प्रकार के अनुसार किया जाता है। हमेशा जो पावर सा के ब्लेड होते हैं वो high speed steel, alloy steel या लो कार्बन स्टील से बनाए जाते हैं। विभिन्न प्रकार के मटेरियल के लिए विभिन्न पिच के ब्लेड्स का प्रयोग करना पड़ता है। पिच का मतलब जो होता है वो दो नज़दीकी जो टीथ होते हैं उसका जो दूरी होती है उसी को पिच कहते हैं। इस तरह ये अलग-अलग पिच में पाई जाती है। साधारणतः मुलायम धातु काटने के लिए 25 एम एम लंबाई में दांतों की संख्या को काम में लेते हैं। अधिक पिच वाली जो ब्लेड होती है वो लंबी चिप्स निकालते हैं। जिनका पिच ज़्यादा होता है वो लंबी लंबी चिप्स निकाल लेते हैं। जब ज़्यादा जो क्रॉस सेक्शन होता है काटने होता है तो अब कोर्स पिच वाले ब्लेड का प्रयोग किया जाता है और हार्ड मटेरियल के लिए तथा पतले मटेरियल के लिए 14 टीपीआई का ब्लेड प्रयोग में लाया जाता है। 14 टीपीआई मतलब एक इंच में 14 टीथ होते हैं। अब हम जानते हैं इसके ब्लेड क्लियरेंस के बारे में। दांतों की जो जामिंग रोकने के लिए, मतलब टीथ कटिंग में फिर फिट नहीं होना चाहिए, उसमें थोड़ा सा क्लियरेंस रहना चाहिए ताकि ब्लेड आसानी से आगे पीछे मूव करे। इसी को क्लियरेंस कहता है। क्लियरेंस रखने से ब्लेड आसानी से आगे पीछे मूव करती है और फिट नहीं होती। इसमें स्टैगर सेट या वेव सेट ये दोनों का भी प्रयोग किया जाता है और ब्लेड आसानी से कार्य करती है।
इसी को ब्लेड का क्लियरेंस कहा जाता है। मतलब जो ब्लेड की जो विड्थ थिकनेस होती है उससे मोटा कट होना चाहिए और ब्लेड जाम नहीं होना चाहिए, इसीलिए इसको सेटिंग कर, करते हैं। अब हम देखते हैं इसका specification of power saw blade. Power saw blade का स्पेसिफिकेशन कैसे किया जाता है उसके बारे में जानकारी लेते हैं। पावर सा के ब्लेड का स्पेसिफिकेशन, लेंथ ऑफ ब्लेड मतलब दोनों जो पिन होल होते हैं वहाँ का सेंटर की दूरी को उसकी लेंथ समझा जाता है, लेंथ से किया जाता है। उसके बाद विड्थ, थिकनेस और पिच ऑफ टीथ, इन चारों बातों से उसका स्पेसिफिकेशन किया जाता है। लेंथ, विड्थ, थिकनेस और पिच ऑफ टीथ। उसके बाद देखते हैं क्लैंपिंग अरेंजमेंट। पावर सा में मशीन वाइस की तरह क्लैंपिंग डिवाइस लगी होती है तथा इसमें जाप को क्रैक हैंडल से सहायता से फिट किया जाता है। ये जो आपका जाब है इसको इस वाइस में फिट किया जाता है, ये जो वाइस के हैंडल के जरिए। जब समान जाब के आपको मतलब एक जैसे लंबाई के आपको पीस काटना है तो इस तरह इस स्टॉपर का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले आपको एक पीस काटना होता है और उसके बाद टॉपर को सेट करना होता है, तो उससे आपको बार-बार सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है और बार-बार मेजरमेंट चेक करने की ज़रूरत नहीं होती। इस तरह से वो स्टॉपर का प्रयोग किया जाता है। लंबे बार को सहारा देने का लेवल सुनिश्चित करने के लिए इस तरह से जैक का प्रयोग किया जाता है, जिससे जाब जो हो टेपर ना कटे। फिक्सिंग अ ब्लेड, ब्लेड की फिक्सिंग कैसे की जाती है इसके बारे में जानकारी लेते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है, ब्लेड को फ्रेम पर स्क्रू का सहारा देकर फिट करना चाहिए, या स्क्रू होते हैं दोनों तरफ ब्लेड की तरफ, वहाँ स्क्रू का सहारा देकर ब्लेड को पिन होल में फिट कर देना चाहिए। ब्लेड के दांते सही दिशा में पॉइंट होना चाहिए और ये देखने के लिए आपको मशीन के ऊपर एक इस तरह से ब्लेड की जो डायरेक्शन होती है वो दिखाई जाती है, शो की जाती है कि ब्लेड के डायरेक्शन किस तरफ रखनी है, मतलब वो कौन से स्ट्रोक में कटिंग कर, करते हैं इससे पता चल जाता है। हमेशा ये फ्रेम पर उसका ब्लेड का स्केच निकाला होता है, तो उसको आपको देखकर हमेशा ब्लेड फिट कर देना चाहिए।
ब्लेड के लिए उसके बाद टेंशनिंग जो नट होता है, टाइट करने के लिए, टेंशन देने के लिए सबसे आखिरी में इस नट का प्रयोग करना चाहिए और अच्छी तरह से टेंशन देना चाहिए। इस तरह से ये ब्लेड को फिट किया जाता है। अब हम जानते हैं इसकी प्रिकॉशन कैसे ली जाती है। प्रिकॉशन के बारे में जानकारी लेते हैं। ब्लेड सेट करते समय और माप लेते समय हमेशा मशीन को बंद रख देना चाहिए। कटिंग करते समय हमेशा कूलेंट का भरपूर प्रयोग करना चाहिए। लंबे जाब को सहारा देने के लिए स्क्रू जैक का प्रयोग करना चाहिए, जिससे कि जाब टेपर में ना कटे। एक जैसे लंबाई के जब का जाब काटना है आपको, समान पीस काटना है तो स्टॉपर का प्रयोग करना चाहिए। जाब वाइस में अच्छी तरह से वाइस हैंडल से टाइट कर देना चाहिए। अगर आपका जाब लूज है तो एक्सीडेंट होने का चांस होता है और जाब हिल सकता है और ब्लेड भी टूट सकती है। दोस्तों, इस तरह से हमने पावर साग के बारे में पूरी जानकारी ली है। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा।